हेलो गाइस, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? बढ़िया एकदम। So my name is Sanjeev Pandey और SWAGAT HAI APKA अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। तो जैसा कि आपको पता है, इन लास्ट लेक्चर और in last video we have completed the topic which is nothing but a laws of motion. और आप सभी लोग बोल रहे थे कि सर Magnetism स्टार्ट करो, Magnetism स्टार्ट करो। ओके, कुछ लोग बोल रहे थे सर ग्रेविटेशन वाला पार्ट लो और कुछ बोल रहे थे थर्मल वाला पार्ट लो। सो अगेन जो Magnetism वाला पार्ट था वो बहुत लोगों ने कमेंट किया था। So we will start with a Magnetism वाला part. Once we complete this part we will start with a thermal और we will start with a gravitation वाला पार्ट। ओके, नो इश्यू। चलो सो स्टार्ट करेंगे। आज हम लोग बात करेंगे Magnetism की। ओके, देखो Magnetism की कहानी एक्चुअल में डिटेल में ना तुमको दी हुई है यहां पे, कहां पे? ट्वेल्थ में दी हुई है। यहां पे सिर्फ थोड़ी बेसिक बातें हम लोग करेंगे, मतलब इलेवेंथ में ना थोड़ी सी बेसिक बातें हैं कि भाई क्या होता है मैग्नेट, कहां से आती है magnetic property, okay, what is the relation between magnet and electricity, okay, ये दोनों इंडिपेंडेंट है कि नहीं है, okay, what is bar magnet थोड़ा बहुत पढ़ेंगे, बार मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड पढ़ेंगे। ओके, तो ये थोड़ी बहुत कहानी हम लोग अर्थ मैग्नेट के बारे में पढ़ेंगे, तो ये थोड़ी बहुत कहानी हम लोग यहाँ पे uh, पढ़ने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर। बैठ जाओ, बुक और पेन लेके, सारा जो भी खाने पीने का सामान है सब लेके बैठ जाओ। चलो, तो अगर Magnetism की बात करें तो Magnetism की कहानी ना यहां से स्टार्ट होती है। ये तीन नाम बहुत बेहतरीन नाम है, that is William Gilbert, Hans Oersted and James Maxwell. Okay, ये ये बहुत बेहतरीन नाम है, ये ये जो नाम है ना ये बहुत बेहतरीन नाम है। ओके, सो कहानी कहां से आती है? देखो मैग्नेटिक फील्ड की कहानी आती है कि ऐसा देखा गया भाई जो हमारा अर्थ है that is also a weak magnet, ये भी एक बार मैग्नेट की तरह काम करता है। ओके, जो कि है नहीं बट काम करता है। इसके अंदर ऐसा मान लो कि इमेजिनेशन था कि भाई कि इस अर्थ के अंदर जो अर्थ है उसके अंदर एक बार मैग्नेट है, तो that's why वो बार मैग्नेट क्या करता है, वो बार मैग्नेट सब चीजों को अट्रैक्ट करता है, सब मानना था, बट ऐसा हुआ नहीं। ओके, ये अजम्पशंस फेल हो गया। क्या फेल हुआ वो ट्वेल्थ में कहानी हम लोग देखेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो कहानी कहां से स्टार्ट होती है? कहानी स्टार्ट होती है भाई मैग्नेटिक फील्ड से। ओके, मतलब ऐसा देखा गया कि जब कभी भी कोई चार्ज, ओके, या फिर कोई इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है। मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इंडिपेंडेंट नहीं है। ओके, मतलब उसके साथ भाई कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फील्ड का भी इंट्रोडक्शन होगा। तो कहानी कहां से आती है? कहानी से आती है flowing charge will produce the magnetic as well as electric field. Okay, flowing charge will produce the magnetic as well as electric field. Okay, ये कहानी हम लोग ने ऑलरेडी देखी हुई है, ये कहानी ऑलरेडी हम लोग ने देखी हुई है। ओके भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड की कहानी देख ली इलेक्ट्रोस्टैटिक में, अभी तक नहीं देखा है तो जाओ ऑलरेडी प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर बोल रहा हूं, प्ले लिस्ट में पूरा का पूरा अवेलेबल है इलेक्ट्रोस्टैटिक, तो वहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक तुम लोग देख सकते हो क्या क्या इफेक्ट दिखाता है। यहां पे हम लोग बात करेंगे जनरली मैग्नेटिक फील्ड की। ओके, क्या बात करेंगे? मैग्नेटिक फील्ड की। तो जब कभी भी कोई चार्ज मूव होता है तो वो मैग्नेटिक इफेक्ट दिखाता है। क्या दिखाता है? मैग्नेटिक इफेक्ट दिखाता है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज दिखाता है। ओके, तो कुछ प्रॉपर्टीज ऑलरेडी हम लोग ने मेरे ख्याल से नाइन्थ या टेंथ में पढ़ी थी, तो वही चीजें हम लोग थोड़ी सी रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग मैग्नेटिक फील्ड की तरफ जाएंगे। तो पहले कुछ प्रॉपर्टीज रिवाइज कर लेते हैं, magnetic field line of forces and magnetic field. Okay, तो कुछ मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्सेस क्या होते हैं भाई? It represent of the magnetic field, yes और no? The tangent drawn at the curve will represent the direction of the magnetic field, yes और नो? पहला कहानी याद करो, क्या था? The tangent drawn on the और on the magnetic field line, magnetic field line will represent, will represent the direction of magnetic field, yes or no? भाई वो डायरेक्शन बताएगा, मतलब मान लो ये लाइन है, यहां पे टेंजेंट ड्रॉ किया तो ये जो टेंजेंट है वो डायरेक्शन बता रहा है उस मैग्नेटिक फील्ड लाइन का उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पॉइंट पे। अब मान लो इस पॉइंट पे फाइंड आउट करना है, यहां पे टेंजेंट बना दो, it will give the direction of this point, ये पॉइंट पे वो डायरेक्शन बताएगा, बराबर बात। Okay, magnetic magnet that is originate from the north and terminate to south, कुछ ऐसी कहानी बनती है। अगर ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो यहां से बार मैग्नेट का जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ये कुछ ऐसे जाएंगे।
सेम लाइक फील्ड की कहानी, सेम लाइक इलेक्ट्रिक फील्ड की कहानी, यस और नो। इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या होता है भाई, जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है वो ओरिजिनेट होती है पॉजिटिव से और टर्मिनेट होती है नेगेटिव में। यहां पे ओरिजिनेट होगा नॉर्थ से और टर्मिनेट होगा साउथ। ये आउटसाइड the magnet, okay. अगर हम लोग इनसाइड की बात करें तो अंदर क्या होगा, उल्टा भाई, अंदर क्या होता है, साउथ से नॉर्थ की का स्ट्रेंथ ज्यादा होगा, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड भी बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ होगा। मतलब जहां पे क्राउड ज्यादा होगा वहां पे जो फील्ड होगा वो बहुत ज्यादा होगा। लाइक पोल्स, याद करो पोल्स पे जो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होता है वो बहुत ज्यादा होता है और बीच में जो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होता है वो उतना ज्यादा नहीं होता। यस और नो। यहां पे जो नंबर ऑफ लाइंस होते हैं वो थोड़े से स्प्रेड होते हैं। याद करो तुम लोग ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, वो कौन सा एक्सपेरिमेंट था, वो आयन फिलिंग वाला, आयन फाइलिंग, थोड़ा बहुत ये डाला था ना, आयन का चूरा डाला था, बार मैग्नेट पे टैप किया था और वहां पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिख गए थे। यस और नो, समझ में आया? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कभी इंटरसेक्ट नहीं करती एक दूसरे से, यस और नो। ना ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन एक दूसरे से इंटरसेक्ट करती है। अगर वो करेंगी तो there will be a two direction which is impossible, okay. दो डायरेक्शन किसी एक पॉइंट पे रहना पॉसिबल नहीं है, तो वो कभी इंटरसेक्ट भी नहीं करती, यस और नो। और ये कंटिन्यूअस कर्व है, कहीं पे कर्व ब्रेक नहीं होता, ये कंटिन्यूअस कर्व बनाते हैं। बात समझ आ रहा है कि नहीं समझ आ रहा है? These are the properties, these are the properties, okay. अब इसमें से कौन सी प्रॉपर्टीज तुमने लिखी है, कुछ एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज लिखी है तो वो भी मुझे बताओ, वो भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर, बात समझ आ गई एवरीवन? ओके, पढ़ लिया है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, ओके। नेक्स्ट कहानी देखते हैं, नेक्स्ट क्या कहानी है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। भाई यहां पे मैग्नेटिक फील्ड डिफाइन करना है, क्या होता है मैग्नेटिक फील्ड? तो देखो मैग्नेटिक फील्ड का एक डेफिनेशन तुम लोग पढ़ने वाले हो ट्वेल्थ में, यहां पे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड को डिफाइन करेंगे in terms of magnetic flux. तो सबसे पहले क्या होता है मैग्नेटिक फ्लक्स, वो देख लेते हैं, ओके। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मैग्नेटिक फ्लक्स की। तो व्हाट इज मैग्नेटिक फ्लक्स, उसकी बात करेंगे हम लोग। तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है, देखो the number of line passing through a unit area, okay, a number of line passing through the area, okay, that is nothing but a magnetic flux, that is nothing but a magnetic flux. और इसी टर्म में हम लोग डिफाइन करते हैं क्या, मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है भाई, how many number of lines, how many number of lines passing through the area, okay, per unit area. मतलब अगर देखने जाएं तो मैग्नेटिक फील्ड मतलब उसको बी से रिप्रेजेंट करते हैं। मैग्नेटिक फील्ड को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं बी से।
तो और मैग्नेटिक फ्लक्स को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं फाई से। तो बी कैसे डिफाइन होता है? फाई बाय एरिया, मतलब the number of, the number of, uh, line passing through per unit area, per unit area, okay, इसको बोलते हैं नंबर ऑफ लाइन, मतलब कितना लाइन पास हो रहा है किसी यूनिट एरिया से, that is called magnetic field, okay, that is called magnetic field, okay. The number of, number of magnetic, magnetic line of forces passing per unit area. बात समझ में आ रहा है? This is nothing but a magnetic field, इसको ही हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड। अगर हम लोग यूनिट की बात करें तो यूनिट क्या हो जाएगा? What will be the SI unit? SI unit क्या हो जाएगा जरा बात करो तो, एसआई यूनिट क्या हो जाएगा? गर्दन अभी भी मेरा ट-, खराब ही है। हाँ चलो एसआई यूनिट की बात करें तो एसआई यूनिट देखो, अ, जो फ्लक्स होता है ना, फ्लक्स को हम लोग मेजर करते हैं वेबर में, इसमें वेबर, तो इसको डब्ल्यू बी लिखते हैं। और एरिया को हम लोग मेजर करते हैं मीटर स्क्वायर, तो यूनिट क्या हो जाएगा देखो जरा, that is weber per metre square. और, और इसको ही हम लोग कंबाइन करके क्या बोलते हैं? टेस्ला। इसको हम लोग ये कंबाइन करके क्या बोलते हैं? टेस्ला। तो या फिर वेबर पर मीटर स्क्वायर लिखो या फिर टेस्ला लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। दोनों बेहतरीन यूनिट है किसके? मैग्नेटिक फील्ड के। किसके? मैग्नेटिक फील्ड के। तुम लोग जो इस्तेमाल करना चाहो इस्तेमाल कर सकते हो, ओके। मतलब अगर तुम लोग वेबर पर मीटर स्क्वायर भी इस्तेमाल करोगे तो भी सेम है, टेस्ला भी इस्तेमाल करोगे तो, तो भी सेम है। ज्यादा करके दोनों इस्तेमाल होते हैं, ओके। तो कंफ्यूज नहीं होना है कि सर वेबर पर मीटर स्क्वायर दिया है तो क्या दिया है, भाई वेबर पर मीटर स्क्वायर दिया है मतलब वो मैग्नेटिक फील्ड ही दिया है, और अगर टेस्ला दिया है तो भी क्या दिया है सर, वो, वो मैग्नेटिक फील्ड ही गिवन है। क्लियर? बात समझ आ रही है everyone? What is magnetic field? एक और डेफिनेशन है मैग्नेटिक फील्ड का, अगर डिफाइन करना चाहूं तो अभी मैं करता हूं, that is the force per unit moving charge, okay. मतलब कुछ ऐसे डिफाइंड है वो, B is equals to F by Q V, okay. तो ये जो कहानी है ना, ये तुम लोग ट्वेल्थ में पढ़ोगे, तो इसलिए मैंने ये चीज डिस्कस नहीं की यहां पे। ये वाला जो डेफिनेशन है वो भी बहुत बेहतरीन डेफिनेशन है, that is B is equals to magnetic flux divide by area, okay. बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का समझ में आया क्या होता है मैग्नेटिक फील्ड? समझ में आया what is the ये मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी? देखो मैंने बताया था ना भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ओके। तो बार बार वो magnetic field intensity, magnetic field intensity नहीं बोला जाता, तो इसलिए उसको मैग्नेटिक फील्ड ही बोलते हैं, बट एक्चुअल में वो इंटेंसिटी की बात हो रही है, मतलब कितना वैल्यू वो प्रोड्यूस कर रहा है, वो क्वांटिटी की बात हो रही है, ओके। मैग्नेटिक फील्ड तो एक एरिया हो गया ना, एक इमेजिनरी एरिया जहां तक उसका फील्ड काम कर रहा है, ओके। बट उसकी इंटेंसिटी कितनी होगी, that is this, this much intensity, okay. तो इसको ही हम लोग हर बार मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड बोल देते हैं, बट वो है एक्चुअल में मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? आगे बढ़े, चलो।
नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे that is a bar magnet. Okay, bar magnet के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, थोड़ा बहुत जान लेंगे। तो भाई बार मैग्नेट अगर हम लोग देखने जाए तो कोई भी मैग्नेट देखने जाए, ओके, डजंट मैटर वो कितना बड़ा हो, डजंट मैटर वो कितना छोटा हो, ओके, क्या साइज है उसका, उसके पास दो पोल्स तो हमेशा होंगे। Okay, that is north pole और साउथ पोल, ये तो हमको पता है जनरली। ओके, नॉर्थ पोल होता है और साउथ पोल होता है। So this is the north pole and this is the south pole. भाई दो पोल होगा। Always electric field line start होंगे नॉर्थ से, एंड होंगे कहां पे, साउथ पे। और अंदर अगर बात करेंगे तो साउथ से कहां जाएंगे, नॉर्थ की तरफ जाएंगे। ओके, इसको दो एक्सिस होते हैं, this is called axis which is called as, uh, उसको क्या बोलते हैं, um, नाम भूल गया, क्या बोलते हैं उसको, एक तो इक्वेटोरियल एक्सिस हो गया मतलब अलोंग the equator, और एक होता है polar axis along the pole. Okay, pole के अलोंग एक्सिस होता है, it is called as polar axis. Okay, और एक होता है इक्वेटोरियल एक्सिस। तो दो एक्सिस होते हैं उसको। अगर हम लोग बात करें तो भाई दोनों का जो स्ट्रेंथ होता है, मतलब नॉर्थ और साउथ का जो स्ट्रेंथ होता है वो सेम होता है, that represented by QM, उसको हम लोग क्यूएम से रिप्रेजेंट करते हैं। बट जो ये होता है, साइन होता है वो अपोजिट होता है, मतलब एक होता है प्लस और एक होता है माइनस, ऐसा मतलब दोनों अपोजिट साइन के अपोजिट साइन होते हैं दोनों को, तभी तो वो क्रिएट करते हैं मैग्नेटिक डायपोल। यहां पे हम लोग एक और चीज पढ़ने वाले हैं, that is a magnetic dipole. Electric dipole पढ़ा था ना, वैसे ही मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, इसको हम लोग एम से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, दोनों रिप्रेजेंटेशन चलता है। कहीं कहीं हम लोग उसको एम से रिप्रेजेंट करते हैं, कहीं कहीं हम लोग उसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पे डेफिनेशन कैसा है, यहां पे डेफिनेशन है QM into two L, and what is two L? Two L is nothing but the length of that bar magnet. Okay, the length of that QM and minus QM. ये जो प्लस क्यूएम है मतलब नॉर्थ और साउथ पोल का जो डिस्टेंस है that is called 2L। Okay, the length of that, uh, magnetic strength, okay, वो जो पूरा लेंथ है that is called 2L। तो what is the magnetic dipole moment? Electric dipole moment याद करो, तुमको, uh, याद आ जाएगा। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट क्या था? It is a product of, it is a product of charge and the length of that dipole. तो यहां पे भी कहानी वही है भाई, it is a product of strength, इसको पोल स्ट्रेंथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Pole strength, where QM is called as pole strength. Clear? बात समझ में आ गई? Okay, where QM is called as pole strength. तो it is a product of pole strength and the length of that bar magnet, that is 2L, length of that dipole, magnetic dipole, that is 2L. Clear? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का कहानी समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही है? That is very important. Okay, bar magnet में अगर हम लोग देखने जाए, देखो जो इक्वेटर का जो लाइन है वो उसके सेंटर से पास होता है एंड परपेंडिकुलर होता है उस बार मैग्नेट को, और जो, अ, एक्सियल, जो पोलर एक्सिस है वो उसके सेंटर में से पास होता है, बट वो पैरेलल होता है। ओके, वो देखो पैरेलल है तुम्हारे मैग्नेट को, तो this is nothing but a bar magnet. Okay, अब इसका मैग्नेटिक स्ट्रेंथ भाई एक्सिस पे अलग मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होता है, इक्वेटर पे अलग मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होता है, वो सब के बारे में भी डिस्कशन करना है। Okay, so since it is a introduction वाला लेक्चर भाई हम लोग उसको ज्यादा लेंदी करने की कोशिश नहीं करेंगे। ओके, तो क्या ही करना है तुमको भाई, आज का वीडियो देखना फटाक से फटाक से बेहतरीन नोट्स बनाना है, एक बार टेक्स्ट बुक रीड कर लेना है, कुछ पॉइंट अगर उसमें से नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग डिस्कस कर लेंगे। क्लियर, बात समझ आ गई एवरीवन? पक्का? ओके चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करेंगे हम लोग। अगर वीडियो यहां तक देख लिया तुम लोग तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, और अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन बना है, कमेंट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूछ लो। अगर बात करना है, कुछ और, अ, डाउट पूछना है तो Instagram में मुझे डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर एवरीवन, बात समझ आ गई? चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.